हेलो एवरीवन, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में कुछ कन्वर्जेंस ऑफ अ टेस्ट देखे थे, convergence conversion for a test, किसी चाहे हमारा डीलम्बर रेशो टेस्ट था, कोची रूट टेस्ट था और कोची इंटीग्रल लिमिट कंपैरिजन या कंपैरिजन टेस्ट। तो इस तरीके से हमने टेस्ट और उन पर कुछ क्वेश्चन देखे थे। अब दिस वीडियो में हम बात करेंगे अल्टरनेटिंग सीरीज के बारे में और कुछ अदर टॉपिक जैसे एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होता है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम, मैं अगेन बताऊंगा कि हम सब वन बाय वन थ्योरी लेकर चलेंगे, उसके बाद उस पर बेस एग्जाम्पल करेंगे। तो अल्टरनेटिव सीरीज क्या होती है हमारी? एक ऐसी सीरीज जिसमें प्लस माइनस प्लस माइनस एक को छोड़ के एक बार आए, मतलब one by one plus minus आए। इस तरीके की सीरीज को हम अल्टरनेटिव सीरीज बोलते हैं। चाहे यहाँ प्लस है फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस आ जाएगा फिर माइनस आ जाएगा। इस तरीके की सीरीज जो होती है वो हमारी क्या होती है? अल्टरनेटिव सीरीज। नेक्स्ट है हमारा एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट क्या होता है हमारा? एक सीरीज है हमारी ए एन और यदि वो कन्वर्जेंट है, ठीक, और अब हम क्या करेंगे एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट दिखाने के लिए उस सीरीज में जो ए एन है उसका सबसे पहले मोड लेंगे, उसके बाद फिर उसकी कन्वर्जेंस पता करेंगे। यदि वो भी कन्वर्जेंट आ जाए देन हम ए एन को क्या कहेंगे? एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। तो शॉर्ट में बात क्या है कि हम ए एन जो सीरीज है यदि वो कन्वर्जेंट है तो वो एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट है या नहीं, इसके लिए हम करते क्या है, जो ए एन जो हमें टर्म दी गई है उसका मोड लेंगे और यदि उसका मोड भी हमारा कन्वर्जेंट आ जाए तो हम क्या कह देंगे, वो एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट सीरीज है। और यदि उसका मोड ए एन तो हमारा कन्वर्जेंट आ जाए, ए एन तो हमारा आनी चाहिए कन्वर्जेंट एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट चेक करने के लिए, पर हमारा मोड उसका ए एन यदि कन्वर्जेंट नहीं आता तो उस केस में हम एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट की जगह यूज़ करेंगे टर्म कंडीशनली कन्वर्जेंट। कंडीशनली से नाम ही पता लग रहा है कि ये कुछ कंडीशन के बेस पर कन्वर्जेंट है, हमेशा कन्वर्जेंट नहीं। ठीक, तो सबसे पहला एग्जांपल हम एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट का ले लेते हैं। जैसे ए एन हमारा माइनस वन की power n one upon n square, ये हमारा लेबनिज टेस्ट से अल्टरनेटिव सीरीज है और डिक्रीज कर रही है, नंबर दो। ठीक, नंबर तीन क्या, एन टेन टू इन्फिनिटी पे जीरो जा रहा है तो यानी कि ये कन्वर्जेंट हो जाएगा। हमने लास्ट लेक्चर में लेबनिज टेस्ट लगाना देखा था, देखिए किसी ने वो लेक्चर नहीं देखा तो पहले उस लेक्चर में जाके देखना, आपको बेटर समझ में आएगा। हालांकि मैं एक्सप्लेन करूँगा इसमें भी। अब यदि हम इसका मोड लें तो माइनस वन की पावर एन में माइनस भी आता है, वन प्लस भी आता है, तो मोड लेने पर हमारा हर जगह प्लस वन हो जाएगा। ठीक, तो तो हमारा एक मोड क्या आ जाएगा, वन अपॉन एन स्क्वायर, क्योंकि पी की पावर वन से बड़ी है यहाँ पर, तो इस वजह से ये हमारा मोड वाला जो फंक्शन है मोड ए एन भी हमारा क्या आ जाएगा, कन्वर्जेंट। अब क्योंकि इसका मॉडुलस भी कन्वर्जेंट है और ये भी कन्वर्जेंट है, तो इस ए एन को क्या कहेंगे हम, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। ठीक, नेक्स्ट हम हमारी जैसे हम बात कर लेते वो होगा हमारा कंडीशनली कन्वर्जेंट। वो सॉरी लेबनिज टेस्ट मैंने इस लेक्चर में आएगा, ये लेक्चर रह गया था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने करवा दिया, पर ये आया, तो हम इस पर भी डिटेल बात करेंगे। नेक्स्ट हमारा कंडीशनली कन्वर्जेंट। कंडीशनली कन्वर्जेंट क्या, ए एन तो हमारा कन्वर्जेंट हो, पर यदि हम उसका मोड लेके उसकी कन्वर्जेंसी चेक करें, वो डाइवर्ज आ जाए यानी कन्वर्ज ना करे, तो उस तरीके की सीक्वेंस को हम क्या कहते हैं, कंडीशनली कन्वर्जेंट। ठीक, इसका एग्जाम्पल क्या है, माइनस वन की power n one by n. अब इसमें यदि हम एन टेंड टू इन्फिनिटी पर इसे देखें तो ये हमारा बाय लेबनिज टेस्ट कन्वर्जेंट हो जाएगा, क्या, केवल ए एन। अभी केवल मैं ए एन की बात कर रहा हूँ, लेकिन जैसे हम इसका मोड लेंगे तो ये हमारा प्लस माइनस प्लस माइनस तो प्लस में ही बदल जाएगा, क्योंकि मोड में पॉजिटिव क्वांटिटी होती है, तो ये आएगा खाली वन बाई एन, और one by n by P tree P series test हमारा क्या हो जाता है, डाइवर्जेंट। तो इस वजह से क्योंकि जब भी हमारी पी की वैल्यू वन के से वन के इक्वल और वन से छोटी है तो वो हमारा क्या होता है, डाइवर्ज करता है। ठीक, सॉरी, तो वो हमेशा डाइवर्ज करेगा। अब आते हैं Leibniz test for alternative series. Alternative series का तो मैं बता ही चुका हूँ, जो प्लस माइनस रिपीट होता रहे स्टेप बाय स्टेप एक रेगुलर इंटरवल में। अब इसके बाद हमारी होता क्या है कि यदि हमारी कोई सीक्वेंस जो सीरीज है ओ ए एन, सबसे पहले क्या होनी चाहिए, डिक्रीजिंग। हमने वन बाई एन और वन बाई एन स्क्वायर की यदि हम one by one natural number पे वैल्यू रखते जाएंगे, one square, one upon two का स्क्वायर, वन अपॉन थ्री का स्क्वायर, तो ये डिक्रीज कर रहा है क्योंकि नीचे हमारी काउंट बढ़ने पर यदि डिनोमिनेटर में है तो वैल्यू छोटी होती जाती है। एन टेन टू इन्फिनिटी पे यानी कि जीरो की तरफ जाएगी, सबसे छोटी एन टेन टू इन्फिनिटी पे मिलेगी, यानी कि डाइवर्स कर रहा है। तो इस तरीके की सीरीज ही हम देखेंगे। इसमें लेबनिज टेस्ट कहाँ लगेगा, सबसे पहली कंडीशन क्या है, ए एन डिक्रीजिंग होना चाहिए, जैसे one by n one by n square है, limit n tend to infinity पे a n equal to zero होना चाहिए। और थर्ड वन, ये हमारी अल्टरनेटिव सीरीज होनी चाहिए। तब हम क्या कहेंगे, जो हमारी सीक्वेंस है ये कन्वर्स कर रही है। क्या, बेसिकली हमारी जो अल्टरनेटिव चेक करेंगे कि क्या ये अल्टरनेटिव सीरीज है, यदि अल्टरनेटिव सीरीज है नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा क्या ये जो हमें सीक्वेंस गिवन है ये डिक्रीजिंग सीक्वेंस है। यदि वो डिक्रीजिंग सीक्वेंस है तो डायरेक्ट हम टेस्ट लगाएंगे limit n tend to infinity a n की वैल्यू निकालेंगे। यदि वो जीरो आ जाती है तो हमारी जो सीक्वेंस है बाय द लेबनिज टेस्ट क्या हो जाए, वो जो सीरीज है, मैं बार बार सीक्वेंस बोल रहा हूँ, जो सीरीज है बाय लेबनिज टेस्ट वो हमारी क्या हो जाएगी, कन्वर्जेंट हो जाएगी। हालांकि सीक्वेंस और सीरीज में डिफरेंस क्या होता है मैंने लास्ट लेक्चर में सबसे पहले यही बताया था। अब बात करते हैं इसकी, एंड ये हमारी सीरीज गिवन है माइनस वन की power n one by n, ये एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है, डाइवर्जेंट है, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है या कन्वर्जेंट है खाली। तो हमें इसमें ये बताना है। तो हम यदि इसे चेक करें तो हमारे डायरेक्ट एग्जाम्पल किसकी तरह है, यहाँ के इस वाले की तरह, बस फ़र्क क्या है इसमें, यहाँ पे एन की जगह एम यूज़ करा गया। तो सिंपली यही होगा, यदि हम इसका ए एन चेक करें तो वो हमारा सबसे पहले हम चेक क्या करेंगे, अल्टरनेटिव सीरीज है, बिल्कुल है, डाइवर्स कर रही है, बिल्कुल वन बाई एन डाइवर्स करता है, ए एन डाइवर्स कर रहा है। अब हम टेस्ट लगा देंगे, limit n tend to infinity पे क्या है, जीरो की तरफ जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है, यानी कि ए एन हमारा कन्वर्जेंट तो है। अब बात करेंगे एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट, उसके लिए हम यहाँ पे इसका मोड लेंगे, जैसे मोड लेंगे हमारा ये माइनस प्लस वाली प्लस में बदल जाएगी तो वन बाई एम होगा। One by m by P series test, क्योंकि इसकी वैल्यू पी इक्वल टू वन है तो ये हमारा डाइवर्ज कर जाएगा। अब क्योंकि ए एन तो हमारा कन्वर्ज कर रहा है और मोड ए एन हमारा डाइवर्ज कर रहा है, तो इसकी इस वजह से ये क्या होगा हमारा केवल कन्वर्जेंट होगा। ए एन हमारा क्या है, ए एन ही हमारा एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट होता है, तो ए एन हमारा डाइवर्स तो है नहीं, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट भी नहीं है। एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट वो किसी भी इंटरवल में नहीं है, यहाँ पे सौ से बड़े के लिए भी बोला है, वो पूरे प्लेन पर, जो पूरी हमारी प्लेन नहीं बोलेंगे, पूरी एक्सिस पर ही, रियल एक्सिस पर ये एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट नहीं होगा। तो ये CSIR NET 2019 में आया था क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है लिमिट। लिमिट और कंटिन्यूटी हम और डिफरेंशिएबिलिटी ये बचपन से ही पढ़ते आए हैं, तो इसे मैं थोड़ा स्पीड से कवर करूँगा। जैसे लिमिट, किसी भी फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट करती है नहीं, उसके लिए हम क्या करते हैं, उसकी लेफ्ट हैंड लिमिट चेक करते हैं और right hand limit. Left hand limit check करने का तरीका क्या होता है, एफ ए प्लस एच निकालते हैं limit h tend to infinity पर, और लेफ्ट हैंड लिमिट चेक करने का तरीका होता है limit h tend to infinity, बोल गया मैं गलती से, यहाँ पर जीरो पर एफ ए माइनस एच निकालते हैं। यदि एफ ए प्लस एच और एफ ए माइनस एच की वैल्यू इक्वल आ जाए आपस में तो लिमिट एग्जिस्ट करती है, यदि इक्वल नहीं आती है तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। जैसे फर्स्ट ये एग्जांपल लिया गया है हमारा, एक्स की वैल्यू जैसे जीरो से बड़ी है, यानी कि एक्स जीरो प्लस पर, हम इसे जीरो ए प्लस जैसे यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे जीरो प्लस करेंगे, जीरो से बड़ी है तो इसकी वैल्यू वन है, और एक्स की वैल्यू जैसे जीरो से छोटी है तो जीरो माइनस पे इसकी वैल्यू माइनस वन है, यानी कि L H L not equal to R H L, तो हमारी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। अब इसी पे बेस हमारा लिमिट के पे बेस हमारा एक क्वेश्चन आया था, तो इस क्वेश्चन में यहाँ पे limit n tend to infinity होगा, तो ये a n equal to n to n plus one, one upon x की cube d x, four n हमारा क्या है, वन से बड़ा है, तो हमें क्या बताना है, एन, एन की पावर सी ए एन की लिमिट क्या होगी जब हमारी कंडीशन ये हो। कंडीशन क्या है, सी की वैल्यू यहाँ पे जो ये सी यूज़ हो रहा है या तो तीन से बड़ा हो या तीन के इक्वल हो तो ये आएगा क्या, और यदि हमारी इसके तीन और जीरो और थ्री के बीच में है तो क्या आएगी। तो सबसे पहले हम थ्री से बड़ी, यदि हमारी सी की वैल्यू थ्री से बड़ी है तो यानी कि हम फोर ले लेते हैं। सबसे पहले हम इसका इंटीग्रल ही कर लेते हैं, हालांकि सबको इसका इंटीग्रल पता होगा। तो इसका इंटीग्रल क्या आएगा, एक्स की power minus three plus one upon minus three plus one, और लिमिट क्या आ जाएगी हमारी n to n plus one, ठीक। तो ये आ जाएगा हमारा minus one upon two into one upon x का स्क्वायर, ठीक। इसमें अब हम लिमिट पुट कर देंगे, लिमिट जो भी है हमारी माइनस वन अपॉन टू बाहर ले लेंगे, लिमिट क्या है हमारी one upon n plus one का whole square minus one upon n का स्क्वायर, ठीक। ये हमारी आ गया वैल्यू। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई जो ये हमारा ए एन है, ये हमारी ए एन की वैल्यू आ गई यहाँ पर, ये इक्वल टू ए एन। अब ए एन में हम एन की पावर सी, सी यानी कि यदि हम फर्स्ट ऑप्शन लें कि सी की वैल्यू तीन से बड़ी है यानी कि हम चार ले लेते हैं, तो यह क्या आ जाए एन की पावर फोर अपॉन यहाँ से एन स्क्वायर यहाँ से कॉमन आ गया तो one plus one by n क्योंकि होल स्क्वायर से कॉमन आया माइनस ये वन हो जाएगा हमारा, ये एन स्क्वायर हम पूरा कॉमन आउट निकाल लेंगे, लिमिट होगा एन टेन टू इन्फिनिटी जैसा कि मैंने यहाँ पर बताया। तो यहाँ से ये पावर कट गई तो ये आया दो। तो अब जैसे limit n tend to infinity रखेंगे तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी इक्वल टू इन्फिनिटी, क्योंकि एन ऊपर की तरफ है, ये यहाँ पर वन आ जाएगा, लिमिट इन्फिनिटी के साथ किसी की भी मल्टीप्लाई हो इन्फिनिटी ही देगा, और ना यहाँ ना यहाँ पर इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म भी नहीं बननी जो हमें एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई करना पड़े, इस वजह से इसकी वैल्यू हो गई इन्फिनिटी, तो यानी कि ऑप्शन हो गया हमारा गलत। सेकेंड ऑप्शन पे जाते हैं, यदि सी की वैल्यू इक्वल टू हमारे थ्री हो, सी की वैल्यू यदि हम यहाँ से थ्री लें तो क्या होगा, जैसे हम x की क्यूब थ्री लेंगे, यहाँ पर x की क्यूब ये n की क्यूब सॉरी यहाँ पे एन स्क्वायर होगा, जैसे n से ये n अपॉन ये n आ जाएगा one plus one by n का होल स्क्वायर माइनस, ठीक। अब यहाँ पर भी इसकी वैल्यू इन्फिनिटी आ जाएगी, तो यहाँ से हमारा एक मिस्टेक हो गई हमसे। मिस्टेक क्या हुई है, हम डायरेक्ट हमने जो ये करा था वन अपॉन एन स्क्वायर, हम यहाँ पे करेंगे क्या बेसिकली इस तरीके से तो हमें करना पॉसिबल ही नहीं होगा कि हम यहाँ से एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम क्या आएगा, one upon n plus one का whole square into n square, और ये आ जाएगा यहाँ पे n square minus n square minus one minus two n, ठीक, ये हमारा आ जाएगा। अब इसके बाद ये हमारा ए एन की वैल्यू आ रही है, तो सबसे पहले हम ए एन की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो ये हमारा क्या आ रहा है माइनस वन, या हम माइनस कॉमन ले लेते हैं, वन प्लस टू एन आ जाएगा, अपॉन अपॉन ये आ जाएगा एन प्लस वन का whole square into n square, ठीक। अब हम क्या कर रहे हैं, ये आ गई हमारी ए एन की वैल्यू, तो हम सब कुछ रफ करके ए एन की वैल्यू नोट कर लेते हैं डायरेक्ट। यहाँ से ए एन इक्वल टू हमारा क्या आ गया, one upon two one plus two n upon n square n plus one का होल स्क्वायर। अब हम एन की अलग अलग फर्स्ट ऑप्शन से ही करते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं कि ये सही होगा या गलत। यदि तीन से ज़्यादा वैल्यू लें, चार, चार ले ली जैसे हमने, और नीचे हमारा ये क्या हो गया एन की पावर फोर अपॉन टू, ठीक। यहाँ से हमने एन कॉमन भी ले लिया, तो ये वन प्लस टू बाई, ये वन प्लस टू बच जाएगा, one by n plus two, ठीक। और यहाँ से एन स्क्वायर यहाँ से भी कॉमन ले लिया, तो ये n square n square n की पावर फोर हो जाएगा, one plus one by n का होल स्क्वायर। एन की पावर फोर से एन की पावर फोर कैंसिल हो जाएगा, लेकिन जैसे limit n tend to infinity हम रखेंगे तो इसकी वैल्यू इन्फिनिटी पहुँच जाएगी। तो ऑप्शन तो ये गलत ही होगा, हमने पहले भी सही था आंसर, पर तरीका गलत था हमारा। अब हम चेक करेंगे जब हमारी सी की वैल्यू क्या हो, इक्वल टू थ्री हो। जैसे सी की वैल्यू थ्री होगा तो एन की पावर थ्री की मल्टीप्लाई किससे हो जाएगी हमारी ए एन से, जो ए एन क्या है हमारा यहाँ पर ये one by two, one by two into n यहाँ से कॉमन ले लिया, अगेन यहाँ से one by n plus two n की पावर फोर, ये one plus one by n का होल स्क्वायर हो जाएगा। एन टेन टू इन्फिनिटी पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, जीरो हो जाएगी, और एन की पावर फोर से एन की पावर फोर कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पे हमारा एन टेन टू इन्फिनिटी पे इसकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी हमारी जीरो, इसकी जीरो हो गई, इसकी जीरो हो गई, तो ये क्या आ गया टू, ये हमारा अलग है, कभी हम इससे मैच मिक्सअप हो रहे हो, एक्स की पावर क्यूब ये पहले वाला पार्ट का है। तो ये हमारा क्या आ गया, ऊपर तो आ गया हमारा टू, नीचे हमारा टू बच ही रहा था वन बाई टू में, इन टू वन, ये भी हमारा जीरो बन गया, तो यहाँ पर आ गया वन का स्क्वायर यानी कि वन, तो इसकी लिमिट आ गई वन। ठीक, तो एक बार आप उससे भी मैं रिपीट कर देता हूँ, करके देखेंगे। सबसे पहले हमारी क्या होगा, जो ये है यहाँ पे यदि हम एन की पावर फोर, क्योंकि हमने पिछले में मल्टीप्लाई करा था तीन से ज़्यादा में, ये क्या है हमारी इंटू सॉरी ये क्या है हमारी ए एन, ए एन की वैल्यू। ए एन की वैल्यू में एन की पावर सी की अलग अलग वैल्यू रखें, जैसे हमने इक्वल टू तीन से ज़्यादा फोर रखा था तो हमारी इन्फिनिटी आ गई थी, अब थ्री रखेंगे तो हमारा ये कैंसिल होके इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा। अब जैसे इस ये राइट हुआ तो इस ऑटोमेटिक ये गलत हो गया। अब यहाँ पर हम एन स्क्वायर एन की पावर जीरो और तीन के बीच में लेनी है, तो हम टू लेके देख लेंगे एक बार। तो जैसे हम एन की पावर टू लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, one upon n square into n हम यहाँ से कॉमन लेंगे तो ये क्या बन जाएगा, one by n plus two again upon, अब जैसे यहाँ से हम n square into n plus one का होल स्क्वायर लेंगे तो एन स्क्वायर यहाँ से कॉमन लेंगे जैसे ही हम, तो ये वन अपॉन एन रह जाएगा नीचे, एन की पावर फोर बनेगा ना क्योंकि, और one upon n, n tend to infinity करेंगे तो वन अपॉन इन्फिनिटी क्या होता है हमारा जीरो, और जीरो की मल्टीप्लाई किसी के साथ भी होगा, ये सब हमारा क्या हो जाएगा जीरो बन जाएगा। तो इस तरीके से ये ऑप्शन लिमिट हमारी क्या आएगी इक्वल टू जीरो, ना कि इन्फिनिटी, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। तो इस तरीके से इस तरीके के क्वेश्चन को हम करते हैं। ये CSIR NET का ही क्वेश्चन है, इसका मैं ईयर लिखना भूल गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कंसीडर फॉलोइंग फंक्शन क्या है, f x equal to x है, कब, जब हमारी फंक्शन की वैल्यू क्या है जीरो से वन के बीच में, और जब हमारा closed interval one to two है तो हमारी वैल्यू क्या है थ्री माइनस एक्स फंक्शन की। तो हमें क्या बताना है लिमिट, ये वन माइनस का मतलब क्या है left hand limit, left hand limit किसकी, वन माइनस की। वन से छोटा फंक्शन कब, तो वन से छोटी वैल्यू तो यहाँ मिलेगी क्योंकि यहाँ पे इंटरवल है, यहाँ पे वन तो कंटेन करता नहीं क्योंकि ये क्या है क्लोज्ड ओपन इंटरवल वन, यहाँ पे इक्वल का साइन नहीं है, पेंसिल चलाइए, ठीक। तो ये हमारा ओपन इंटरवल यहाँ पे वन वन से कम वाला फंक्शन यही होगा, तो यहाँ पे हम डायरेक्ट जैसी वैल्यू पुट करेंगे वन, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी वन, तो ये हमारा राइट हो गया, लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू हमारी वन आ गई। इसी तरीके right hand limit, right hand limit क्या वन से बड़ी वैल्यू पे फंक्शन की वैल्यू है, तो वन से बड़ी यहाँ आ रही है तो फंक्शन की वैल्यू क्या है three minus x, three minus x में एक्स की जगह वन पुट करेंगे तो ये टू आएगा, ये भी हमारा सही है। सेकंड थर्ड क्या है हमारा, कि हमारा वन पर वैल्यू क्या होगी, इक्वल टू वन, यहाँ पे तो वन हमारा कंटेन करते ही नहीं, यहाँ पर करता है, तो इक्वल टू वन पे भी टू होगा। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं all, all are true, second option हमारा सही हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड ये अलग अलग ऑप्शन दे रखे हैं। ठीक, इस तरीके से इस, इन क्वेश्चनों को हम करेंगे। नेक्स्ट है हमारा इसी पर लिमिट पर बेस एक एक question, f x equal to x upon root one minus cos x. तो इसमें सबसे पहले क्या करेंगे, root one minus cos x है तो इसे हम कोस की वैल्यू, कोस टू एक्स की वैल्यू हमें पता है साइन के रूप में, तो हम करेंगे क्या, कोस एक्स की निकाल लेंगे, तो साइन एक्स बाई टू हो जाएगा, तो वो क्या होगा, cos x equal to one minus two sine square x by two, ये हमें पता ही होगा। अब यहाँ से two sine square x by two की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, वन माइनस कोस एक्स। ठीक है, तो यहाँ पे वन माइनस कोस एक्स की जगह हम क्या पुट कर देंगे, two sine square x by two. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, रूट टू, इसका साइन का स्क्वायर हट जाएगा, साइन एक्स बाई टू। ठीक, और लिमिट हमारा एक्स टेंड्स टू जीरो है। अब हम करेंगे क्या, दो से एक्स में ऊपर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि टू एक्स अपॉन टू, एक तो ये हो जाएगा into root two sine x by two. ये हमने क्यों करा, क्योंकि limit x tend to zero पर या इन्फिनिटी पर लिमिट एक्स बाई एक्स की वैल्यू, साइन लिमिट, वो लिमिट क्या साइन एक्स बाई एक्स की वैल्यू क्या होती है हमारी वन। हालांकि इसे हम सीरीज ओपन करके चेक भी कर सकते हैं। यहाँ से हम यदि साइन की सीरीज को ओपन कर दें तो साइन की सीरीज क्या होती है, एक्स माइनस एक्स की क्यूब अपॉन फैक्टोरियल थ्री, इस तरीके से, प्लस एक्स की फाइव अपॉन फैक्टोरियल फाइव, इस तरीके से ओपन होती है अपॉन एक्स। यहाँ से जैसे ही हम एक्स को कॉमन आउट करेंगे तो एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो वन माइनस एक्स की cube x square upon factorial three x की power four upon factorial five आ जाएगा। अब जैसे यहाँ पर एक्स की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो ये वैल्यू वन आ जाती है। तो इस तरीके से वैसे हम जनरली सभी जानते हैं साइन एक्स बाई एक्स की वैल्यू वन होती है कब, limit x tend to zero पर। तो इसी वजह से हमने साइन एक्स बाई एक्स, यहाँ पे एक्स बाई एक्स किसकी फॉर्म में, एक्स बाई टू की फॉर्म में, तो हमने एक्स बाई एक्स की जगह साइन एक्स बाई टू की फॉर्म बना ली। तो ये क्या आ जाएगा, टू बाई रूट टू। हम इसे जैसे कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा रूट टू। तो इसका second option limit does not exist, ये गलत होगा, लिमिट एग्जिस्ट करेगी और ये सारे भी गलत हो जाएंगे। अब बात करेंगे डायरेक्ट हम कंटिन्यूटी पे। लिमिट एग्जिस्ट और कंटिन्यूटी में फ़र्क कितना होता है, बस यदि हमारी left hand limit equal to right hand limit है तो लिमिट एग्जिस्ट करती है, और यदि उस जिस पॉइंट पर हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट निकाल रहे हैं उस पॉइंट पर फंक्शन जो हमें गिवन है, जैसे यहाँ पे ये फंक्शन गिवन था, इसकी वैल्यू निकाल लें उस पॉइंट पर और वो हमारी लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट के इक्वल आ जाए तो उस फंक्शन को हम क्या कह देते हैं, कंटिन्यूस है उस पॉइंट पर। तो इस तरीके से हम कंटिन्यूटी चेक करते हैं।
अब हमारे इस पे बेस कुछ रिजल्ट हैं जो कि जिस पे बेस हमारे क्वेश्चन बन चुके हैं या फिर बन सकते हैं। If f x is continuous on a close interval a b, यदि हमारा एफ एक्स क्या है, कंटीन्यूअस है किसमें, क्लोज इंटरवल में ए बी में, देन एफ एक्स क्या होगा हमारा बाउंडेड। कि कहीं भी हमें एक ऐसा फंक्शन दे रखा है जो कि कंटिन्यूस है किसी क्लोज इंटरवल, कोई भी ए, ए बी कोई क्लोज इंटरवल ले लिया, देन हम क्या कहेंगे, तो वो हमारा एफ एक्स हमारा बाउंडेड होगा। कि बाउंडेड होने के लिए हमारी तो कंडीशन क्या हो गई जो हमें याद रखनी है, यदि हमारा फंक्शन कंटिन्यूस है और इंटरवल, इंटरवल क्लोज्ड है जिस पे वो कंटिन्यूस है, तो हम डायरेक्ट कह देंगे हमारा फंक्शन क्या है, बाउंडेड है। एग्जाम्पल है साइन टेन इनवर्स एक्स। ये हमारा close interval minus pi by two to plus pi by two हमारा क्या होता है, ये टेन एक्स तो हमारा अनबाउंडेड हो जाता है, पर ये क्लोज इंटरवल में हमारा कंटिन्यूस होता है तो इस वजह से बाउंडेड हो जाता है। ठीक, सेकेंड रिजल्ट क्या है, यदि हमारा एफ एक्स कंटिन्यूस है क्लोज इंटरवल ए बी में, ठीक, ये हमारा रेशो टेस्ट भी होता है, तो यदि हमारा कंटिन्यूस है ए बी में, तो यदि हमारी हमने ए फंक्शन जो हमारा बाउंड्री पॉइंट है ए, उस पर फंक्शन की वैल्यू निकाली, यदि वो पॉजिटिव आ जाए, और यदि हम बी निकालें फंक्शन पर, यदि फंक्शन में एक्स की जगह बी पुट कर दें और यदि वो नेगेटिव आ जाए, यानी कि सिंपली कहने का तरीका ये है, ज़रूरी नहीं है ये पहले पर पॉजिटिव है दूसरे पर नेगेटिव आए, एक पर फंक्शन की जो हमारे बाउंड्री पॉइंट है इस पर यदि हम फंक्शन में पुट करें, एक पर तो हमारा फंक्शन पॉजिटिव आ जाए किसी पर भी, चाहे पहले वाले पर चाहे दूसरे पर, एक पर हमारा फंक्शन नेगेटिव आ जाए, यदि ऐसी कंडीशन एग्जिस्ट करती है देन कम से कम एक पॉइंट ऐसा ज़रूर होगा उस फंक्शन में, कब, यदि, यदि वो पॉइंट हम सी मान लें तो f dash c equal to क्या हो, हमारा जीरो हो, जहाँ पे उसकी स्लोप जीरो हो। यानी कहने का तरीका क्या है, यदि हम किसी बाउंड्री पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू निकालें और एक उसमें एक पॉजिटिव आए और एक नेगेटिव आए, तो डेफिनेटली पक्की बात है कि उसमें एक ऐसा पॉइंट एग्जिस्ट करेगा जिस पर हम उसका फंक्शन का डेरिवेटिव करें और उस पॉइंट को पुट करें, यानी कि कोई पॉइंट सी को पुट करें तो वो इक्वल टू क्या आ जाए, जीरो आ जाए। ठीक, अब ये जो हमने रीड आउट किए थे इसी पर कंसेप्ट पे बेस हमारा एक क्वेश्चन भी आया था CSIR NET 2019 में कि एक हमें कंटिन्यूस फंक्शन गिवन है जो कि क्या है one one, then which of the following is true. अब हमारा बात करें कंटिन्यूस माइनस आर, वो आर टू आर है, यानी कि माइनस इन्फिनिट डोमेन भी माइनस इन्फिनिट टू इन्फिनिटी है और कोडोमेन भी हमारा माइनस इन्फिनिट टू इन्फिनिटी है। तो इस तरीके का यदि कोई हम फंक्शन सोचें तो क्या कौन कौन से हो सकते हैं हमारे, ई की पावर एक्स और ई की पावर माइनस एक्स। ये जो हमारा फंक्शन होता है इसका यदि हम ग्राफ देखें तो इस कुछ ई की पावर एक्स का इस तरीके से होता है। तो ये हमारा फंक्शन हमारा वन वन होता है, ठीक, अब इसमें क्या बोला गया है, जब हमें यदि हमारा इस तरीके का फंक्शन है are to are में कंटिन्यूस है और वन वन है, जब इसमें से कौन सा ट्रू होगा, एफ इज ऑन टू। अब ऑन टू होने के लिए हमारा होता क्या है कि हमारा जो कोडोमेन है, कोडोमेन क्या है, माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, उसमें हम एक्स के एक्सिस के पैरेलल स्ट्रेट लाइन खींचें। कोडोमेन क्या है हमारा, माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, यानी कि ये पूरा वाई प्लेन, पूरा वाई एक्सिस है। तो हम यहाँ पे कहीं पे भी यदि हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करें, हालांकि इस पर मैं शॉर्ट बनाऊंगा कि जिसमें हम फन ग्राफ के थ्रू कैसे पता करेंगे कोई फंक्शन हमारा ऑन टू या वन वन है या नहीं, उसमें मैं डिटेल में भी बताऊंगा, पर इसमें थोड़ा टाइम लग जाएगा, तो इस वजह से मैं इसका सेपरेट वीडियो ले लूँगा। हालांकि काफ़ी लोगों को इस बारे में पता भी होगा। तो हमारा यदि ये हम इस पर एक्स एक्सिस के पैरेलल एक वो लाइन ड्रॉ करेंगे, यदि ये लाइन हर जगह कम से कम एक पॉइंट पर कट करे वाई एक्सिस के पैरेलल, तो वो फंक्शन हमारा ऑन टू होता है। पर हम चेक करें यहाँ पर कोडोमेन हमारा माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी है, पर हम जीरो, जीरो से नीचे जितने भी पॉइंट पे हम ड्रॉ करेंगे एक भी पॉइंट पे कट नहीं कर रहा, तो ये हमारा ऑन टू तो होगा, ज़रूरी नहीं है हमारा फंक्शन ऑन टू हो। ठीक, नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा आइदर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। ये हमारा सही हो सकता है, या तो हमारा फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होगा, ऐसा नहीं होगा कि मोनोटोनिक ना हो। तो ये हमारा एक ये सही हो सकता है। एक हमारा नेक्स्ट ऑप्शन क्या हो सकता है, एक्स हमारा इस तरीके से कंटेन करेगा आर, जहाँ पर कहीं ना कहीं मतलब आर में कोई एक ऐसा पॉइंट एक्स होगा जिस पे फंक्शन की वैल्यू वन आ जाए। बिल्कुल जो हमारा एग्जांपल है ई की पावर एक्स, यदि एक्स की वैल्यू एक्स कहाँ से हमारा आ रहा है रियल नंबर से, रियल लाइन से, तो रियल लाइन में हमारा जीरो भी होता है, ई की पावर जीरो जैसी हम करते हैं वन आ जाता है। तो ज़रूर एक ऐसा पॉइंट रियल लाइन पे एग्जिस्ट करेगा, क्योंकि हमारा डोमेन क्या है माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, इसमें जीरो भी एग्जिस्ट होगा, तो जीरो पे हमारे फंक्शन की वैल्यू वन हो रही है, तो बिल्कुल ऐसा पॉइंट एग्जिस्ट करेगा। और एफ इज़ अनबाउंडेड, एफ हमारा अनबाउंडेड हो, एक ये हो जाएगा हमारा। ठीक, तो इस तरीके से हम इस तरीके के क्वेश्चन को टैकल करते हैं। नेक्स्ट है हमारा डिसकंटिन्यूटी के टाइप। इसमें मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि हमें ट्वेल्थ लेवल से ही बताया जाता है। सबसे पहली हमारी रहती है रिमूवल डिसकंटिन्यूटी। रिमूवल डिसकंटिन्यूटी में क्या होता है, हम किसी फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट निकालें और राइट हैंड लिमिट निकालें, वो left hand limit equal to right hand limit तो आ जाए, पर फंक्शन पर उसकी जो वैल्यू है कोई हमें मान लो ए पॉइंट दे रखा, ए पे जो फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट तो इक्वल है और फंक्शन की वैल्यू इक्वल नहीं है, तो इस तरीके की जो कंटिन्यूटी वो डिसकंटिन्यूटी होती है वो रिमूवल डिसकंटिन्यूटी। और discontinuity discontinuity of first kind क्या होता है हमारा, यदि हमारा फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल ही ना आए तो हमारा वो हो जाती है फर्स्ट काइंड की डिसकंटिन्यूटी। और सेकंड काइंड की डिसकंटिन्यूटी क्या बोलती है हमारी, यदि हमारी फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट ही ना करे, एग्जिस्ट या तो हमारा F left hand limit exist ना करे या हमारी राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट ना करे या हमारी दोनों ही लिमिट एग्जिस्ट ना करें, यानी कि कम से कम यदि हमारी एक लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही तो वो डिसकंटिन्यूटी होती है सेकंड काइंड की। इसकी डिटेल में हमारा लगभग बी एस ट्वेल्व से लेके BSc तक पढ़ाया जाता है, तो आप डिटेल में सीखना चाहते हैं तो आप उस पर जाके देख सकते हैं। अब एक क्वेश्चन भी है हमारा जो CSIR two thousand seventeen में आया है, क्या एक real number to real number एक मैपिंग है फंक्शन की, किस तरीके के फंक्शन है, f x plus y equal to f x into f y है, यानी कि हम एफ एक्स प्लस वाई करें तो हमारा एफ एक्स और एफ वाई अलग अलग ब्रेक होके मल्टीप्लाई हो जाता है। एंड एक कंडीशन क्या है, वो फंक्शन किस तरीके का है, limit x tend to zero पे यदि उसकी वैल्यू निकालें तो हम वन आएगी। ये हमें कुछ याद आ रहा होगा कि हमने अभी लास्ट एग्जाम्पल में ही लिया था ऐसा, क्या कि हमारा यदि ई की पावर एक्स फंक्शन क्या है, ई की power x plus y form का है, ठीक, तो हमारा किसमें ये ब्रेक हो जाएगा, ई की पावर एक्स इंटू ई की पावर वाई, ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई कर गया। अब एक्स टेंड टू जीरो पर, यानी कि यदि हम वाई को हटा दें, खाली एक्स वाली टर्म की बात करें तो एक्स टेंड टू जीरो पर ई फंक्शन की वैल्यू वन है, तो यानी कि यही होगा, तो यानी हम ई की पावर एक्स प्लस वाई हम फंक्शन ले सकते हैं, या इवन हम कहते हैं ई की पावर एक्स ही खाली ले लें, क्योंकि बेसिकली ये टर्म ही बड़ी है, फंक्शन तो ई का ही है एक्सपोनेंशियल। अब ये क्या बोल रहा है, एफ इज स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, ज़रूरी नहीं है कि एफ हमारा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो, यदि ई की पावर माइनस एक्स है वही स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग भी हो सकता है, ठीक। तो हमारा ये ज़रूरी नहीं है कि हमारा इंक्रीजिंग हो, हमारा ई की पावर माइनस एक्स भी हो सकता है जो कि स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होता है, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन गलत हो जाएगा, आइदर होता तो सही हो जाता। एफ इज़ आइदर कॉन्स्टेंट और बाउंडेड, अब जो ई की पावर एक्स है वो हमारा कभी भी बाउंडेड नहीं होता, इसकी जो हमारी कोडोमेन है वो बाउंडेड नहीं होती, ठीक, रेंज। अब थर्ड ऑप्शन, तो ये हमारा सेकंड ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन क्या है, यदि हम एफ आर एक्स करें, यानी कि आर एक्स का मतलब क्या, ई की पावर एक्स इंटू आर करें, तो हम उसे ब्रेक कर सकते हैं किस तरीके से, ई की पावर एक्स इंटू आर। बिल्कुल सही है कि हम यदि ई की पावर आर एक्स है, हम फंक्शन में एक्स की जगह एक्स आर पुट कर दें तो हम उसे आप अलग अलग ब्रेक भी कर सकते हैं इस तरीके से, एफ एक्स यानी कि ई की पावर एक्स इंटू आर में, तो हमारा बिल्कुल ब्रेक हो रहा है, तो ये हमारा राइट, ये ई की पावर माइनस एक्स के लिए भी ट्रू होगा।
अब फोर्थ क्या है, हमारा function always greater than equal to zero, तो ये भी बात सही है कि हमारा फंक्शन की जो वैल्यू है हमेशा पॉजिटिव ही होगी। ठीक, नेक्स्ट हमारा एक नोट्स है जो कि लगभग काफ़ी काम आता है, जिस और सबसे सिंपल मुझे जो हिंट लगता है वो यही लगता है। जब भी कभी हमें एक्स क्यू दे रखा हो, यानी कि एक्स एक हमारा रेशनल नंबर से बिलोंग कर रहा हो, एक एक्स हमारा इरेशनल नंबर से बिलोंग कर रहा हो, देन हमें उसके फंक्शन की जीरोज़ निकालनी हो, तो हमें सिंपली करना क्या होता है, या तो हम ये कहते हैं phi one minus phi two equal to zero put कर दें, ठीक, या मेरा एक तरीका खुद का ये है क्वेश्चन करने का, हम क्या करते हैं कि phi one equal to phi two put कर दें। जब भी हमारी रेशनल और इरेशनल फंक्शन से दे रखा हो एक्स रेशनल और इरेशनल से, और हमसे पूछा जाए नंबर ऑफ जीरोस, तो हम डायरेक्ट क्या करते हैं, इन दोनों फंक्शन की जो फाइव वन एक्स और फाइव टू एक्स की वैल्यू है, इन दोनों को इक्वल पुट कर देते हैं। अब ये मैंने क्या करा, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, इससे ले लिया, two x equal to three minus x direct यहाँ से पुट करेंगे तो हमारा ये फंक्शन किस पे कंटिन्यूस होगा तो ये हमें पता लग जाएगा। तो two x plus x equal to three हो जाएगा, तो एक्स इक्वल टू वन आ जाएगा यहाँ से डायरेक्ट, तो ये एक्स इक्वल टू वन पर हो। जहाँ पर भी हमारा एक्स हमारा क्यू से और रेशनल और इरेशनल नंबर से बिलोंग करे, तो हम जो फंक्शन हमें गिवन होते हैं इसमें डायरेक्ट इक्वल टू पुट करके उनसे डायरेक्ट हमारे इस तरीके बहुत क्वेश्चन CSIR NET में आए हैं और सबसे सिंपल मुझे ये टॉपिक भी लगता है। नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे हम अपना फिक्स पॉइंट, कि हमारा फिक्स पॉइंट के ऊपर हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे और यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। इस लेक्चर में यदि आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, और इससे रिगार्डिंग जो क्वेश्चन प्रैक्टिस होंगी वो मैं यदि ये कोर्स जल्दी से जल्दी पहले ख़त्म करवा के CSIR NET का कंप्लीट कोर्स ख़त्म करने की कोशिश करूँगा, उसके बाद कोशिश करूँगा यदि अच्छे से डिमांड आती है कि लोग इंटरेस्टेड होते हैं वीडियो में या क्वेश्चन प्रैक्टिस में, तो मैं डेफिनेटली आपको एक क्वेश्चन प्रैक्टिस सीरीज भी अवेलेबल करा दूंगा कब सिलेबस ख़त्म होने के बाद, और जल्द से जल्द मैं कोशिश करूँगा कि सिलेबस को कंप्लीट कर लिया जाए।